जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। आप सभी का स्वागत करता हूं मैं आपके प्यारे से प्लेटफॉर्म पर। और जैसा कि आपको पता होगा आज हमारी 11 अक्टूबर हो चुकी है और आज के जितने भी करंट अफेयर्स होंगे आपके वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आपके लिए जो है बेहतरीन क्लास यहाँ से हो जाएगी। ओके, करंट अफेयर्स की। तो करंट अफेयर्स में क्लास जो है घंटों बिगाड़ने की कोई भी ज़रूरत आपको है नहीं। हम यहाँ पर पाँच से दस मिनट में आपके डेली के करंट अफेयर्स जो है आपको प्रोवाइड करवा देंगे। ओके, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि करंट अफेयर्स की वैल्यू क्या होती है। तो स्टार्ट करते हैं बिना बकवास के। हाल ही में किसने अपनी नई पुस्तक an economist at home and abroad a personal journey लिखी है? तो आपको पता होगा कि कई सारी एग्जाम में पुस्तक के नाम जो है वो आपको याद रखने होते हैं, क्योंकि उसके लेखक के बारे में पूछा जाता है कि इसके लेखक कौन है, इसने कौन सी पुस्तक लिखी है। ओके, तो पुस्तक का नाम आपको दिया गया है an economist at home and abroad a personal journey लिखी है हमारे किसने, शंकर आचार्य जी ने। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, शंकर आचार्य जी को याद कर लेना यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पीटीसी इंडिया के नए सीएमडी कौन बने हैं? तो आपको पता होगा कि पीटीसी इंडिया जो है उसके नए सीएमडी जो है अभी प्रियंक मोहिते बने हैं, राजीव राजीव कुमार मिश्रा बने हैं, या फिर आदित्य नारायण, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो मेरे दोस्तों आपको याद रखना है कि पीटीसी इंडिया जो है हमारा उसका नया सीएमडी जो बने हैं वो हमारे राजीव कुमार मिश्रा को बनाए गए हैं। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में साइबर सुरक्षा सम्मेलन के चौदहवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया है? तो आपको याद रखना होगा कि हमारे जो है चौदहवें जो संस्करण है हमारा कौन सा साइबर सुरक्षा सम्मेलन, उसका जो चौदहवां संस्करण है उस उसकी जो स्थापना है, उसका जो उद्घाटन हुआ है वो हमारे जनरल बिपिन रावत ने किया है। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में उत्तर भारत में सबसे बड़े पशु मेलों में एक पुष्कर मेला कहाँ शुरू हुआ है? तो मेरे दोस्तों आपको याद होगा कि जो उत्तर भारत है हमारा, वहाँ पर पशु का मेला होता है। ओके, उसमें पुष्कर मेला जो होता है वो आपका कहाँ पर होता है? उत्तराखंड में होता है, राजस्थान में होता है, या फिर बिहार में होता है। तो आपको याद रखना है कि राजस्थान जो है राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में W T T container contender table tennis tournament किसने जीता है? तो आपको याद रखना है कि W T T contender table tennis जो है हमारा, उसको जीतने वाली व्यक्ति जो है वो हमारी मनिका बत्रा जी बन गई है। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। ओके, मनिका बत्रा को याद कर लेना यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पहली राष्ट्रीय योगासन चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की जाएगी? तो आपको याद रखना होगा कि राष्ट्रीय योगासन चैंपियनशिप जो है पूरी वो हमारे यहाँ पर भुवनेश्वर में स्टार्ट होने वाली है। तो option number B right option हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में अठारह हजार महिला स्वयं सहायता समूह के सदस्यों को प्रशिक्षित किया जाएगा? तो आपको याद रखना है मेरे दोस्तों कि अठारह हजार जो है यहाँ पर अठारह हजार महिला जो है उसको स्वयं सहायता समूह के सदस्य जो है वो उसको प्रशिक्षित किया जाएगा। तो उत्तराखंड के, कर्नाटक के या फिर जम्मू कश्मीर के। तो आपको याद रखना है कर्नाटक जो है राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कोनेरू रामकृष्ण राव का निधन हुआ है, वो कौन थे? लेखक थे, मनोवैज्ञानिक थे, गायक थे या फिर इनमें से कोई नहीं? तो आपको कुछ नहीं करना है, जब भी रामकृष्ण राव का नाम सुन लो तो सीधा टिक करो, वो एक मनोवैज्ञानिक थे। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में संजय बांगर आईपीएल के किस टीम के मुख्य कोच बने? रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के, मुंबई इंडियंस के या फिर केकेआर के? तो मेरे प्यारे दोस्तों आपको याद रखना है संजय बांगर जो है वो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर जो है हमारी वहाँ के जो है अभी कोच बन चुके हैं। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट ऑप्शन यहाँ पर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो आपको याद रखना होगा कि जो ग्रैंड मास्टर होते हैं उसमें अभी कौन सा नाम आया है, संकल्प गुप्ता या फिर प्रणय मित्तल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपको याद रखना है संकल्प गुप्ता। ओके, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर याद कर लेना ग्रैंड मास्टर को आपके। तो आपकी जो करंट अफेयर की क्लास है वो यहाँ पर ख़त्म होती है मेरे दोस्तों। और एसएससी जीडी की जो एक क्लास हमारी चल रही थी रात को आठ बजे, वहाँ पर आपको लाइव आ जाना है एसएससी की प्रिपरेशन के लिए। ओके, तो thank you, thank you very much, have a nice day.